जबलपुर की नेताजी सुबाश चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज अस्पताल में सुरक्षा करमचारियों ने तीन ऐसे यूगों को दबोच लिया जो एक यूटी को नर्स की नोकरी दिलाने की नाम पर उससे 50,000 ले रहे थे इन तीनों लोगों को सुरक्षा करमचारियों ने नेताजी सुबाश चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज अस्पताल प्रबंदन के हवाले कर दिया उसके बाद उनसे पूझताच की गई और तीनों ही यूगों को गढ़ा थाना पुलिस के हवाले कर दिया है बताया जा रहा है कि तीनो आरोपी यूती को नर्ज का फरजी न्यूकती पत्र देकर 50,000 रुपई लेने वाले थे पर उससे पहले यूती को शक हो गया और उसने मेडिकल कॉलेज में पदस्त अपने अंकल को इस पूरे मामले से आउगत करवाया तीनों ही यूको को सुरक्षा गाडों की मदद से पकड़ा गया है बताया जा रहा है कि दो आरोपी भोपाल और एक सिवनी का है जानकारी के मताबिक छिनवाडा निवासे प्रियंका की कुछ दिन पहले सोशल मेडिया के माध्यम से सुनिल पटेल से पहचान हुई थी सुनिल ने यूती से कहा कि हम आपकी मेडिकल कॉलेज में नर्स की नोकरी लगवा देंगे आपको उसके एवज में 50,000 रुपई देने होंगे आज प्रियंका चिनवाडा से जवलपूर मेडिकल कॉलेज पहुची जहाँ आरपियों ने उससे नियुकती पत्र दिया तो जिस पर उससे संदेह हुआ तो उसने मेडिकल कॉलेज के कंट्रोल रुम में पदस्त अपने अंकल को इसकी जानकारी दी सुरक्षा गार्डों की मदद से तीन युवक सुनिल पतेल अजय पतेल और राजकुमार को पकड़ा और पूछ ताच की तीनों योगों को पकड़ने के बाद सुरक्षा गार्ड मेडिकल कॉलेज के अधिक्षक डॉक्टर अर्विन शर्मा के पास ले गए मेडिकल कॉलेज प्रवंदन ने तीनों ही योगों को गड़ा थाना पुलिस के हवाले कर दिया है जहाँ पुलिस उनसे जानकारी जुटा रही है जी मैं ये कौन है और आपको कैसे सूचना मिली जी कि ये लोग मेरी बर्ती जी वियम का चोड़ी है चेनवाड़ा में प्राइवेट ऑस्पिटल में जॉब करती है उसको कहीं से कॉल आया कि आपके द्वारा मेडिकल कॉलेज जबर्पूर में स्थाफ मेर सम्मिदा के भर्ती निकली उसमें अप्लाई किया था आप जब अल्पूरा जाओ तो हम आपको जॉइनिंग करा सकते हैं जब जॉइनिंग हो जाएगी उसके फश्षाद हमारी जो विराशी है पचासे जार के आसपार तो आपको देना पोड़े हम आपको पहले जॉइनिंग कराई ही उसके बाद पहीं से देना है आज जब हमारी बतीजी रही बती आई यह जो तीनों एक एक करके मिले मिलने के बाद इन्हों ने तो तीन घंटे घुमाया कि अभी आपको इंटर्वी होगा अभी आपके डॉकुमेंट वेरिफाई होंगे फिर आपको लेटर मिलेगा साड़े चार बजे के आसपास इन्होंने दिना इंटर्वी बिना कुछ हुए हमाई बतीजी के पास आके जॉइनिंग लेटर दिया मैंने पूछा भई यह जॉइनिंग लेटर तो गोपाल गबले हाँ यह सब वहीं से होता है मैंने का पहले मैं इसको वेरिफाई करूं कि क्या कंडिशन है सही भी है यह गलत है तो उन्होंने कहा कि ठीक है उत्ते में जैसे मैं वेरिफाई करने आया तो गार्ड लोग पूरे आ गए क्योंकि मुझे पता था कि यह टोटल फर्जी वाला है तो मैंने अपने संबंदित विवाग को सूटना करके मुला लिया था तो उसी समय तीनों को दबोचा और जब पता चला कि यह डेटर फर्जी है इससे कोई जोईनिम नहीं होती है उस आदार पे तेरह हुने बती जी क अधिकारी के लिए उसमें मैंशन है कि सास्की एंसीवी मेडिकल कॉलिग जवलपूर और यह बोपाल से कोई पत्र प्राप्ट ऊए इस पत्र की पूरी विस्तृत कि जानकारी के लिए और इसकी वैरिफकेशन के लिए उम इनको मिशन संचालक को पथ लिखा जारा है और cmh- जोपो इसकी अब आप सथित historic मे यह उसके बारे में जानकारी नहीं यह तीनों कौन हैं और कहा के हैं उसके लेटर के संदर में अभी हमारी तरब करफे कोई नहीं क्योंकि यह जो इसकी पहले जाच के लिए आमने जहां से जो पत्र जारी हुआ है वहां लेटर लिख रहे हैं और वह जो संबंदित हैं उनको थाना प्रवारी को भी उसकी कौफी दी जा रही है थाना प्रवारी अपने लेविल पर उसकी जाच करेंगे जवलपुर से आशिश बातरी की रिपोर्ट